हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का everything is stock market channel पर। दोस्तों, अभी आईपीओ ही आईपीओ आ रहे हैं। आइडिया फोर्ज का आईपीओ आया, जिनके ऊपर वीडियो बना के हमने अप्लाई किया, और साइंट डीएलएम आईपीओ आया, जिसके ऊपर वीडियो बना के हम लोग ने अप्लाई किया। उसके बाद पीकेएच वेंचर का आईपीओ आया, उसकी GMP कुछ अच्छी नहीं चल रही थी, इसीलिए मैंने उस पर वीडियो बनाई और मैंने तो उस पर पर्सनली अप्लाई नहीं किया और वीडियो में मैंने बताया भी था कि मैं अप्लाई नहीं करने वाला हूँ, बाकी आपकी मर्ज़ी है आपको करना है कि नहीं। उसी प्रकार अब चौथा ये आईपीओ आया है, आईपीओ आया है senco Gold ipo. ये आईपीओ की GMP काफ़ी अच्छी चल रही है और हम इसमें देखने वाले कंपनी क्या काम करती है। वैसे गोल्ड का ही काम है कंपनी का, ज्वेलरी का काम है, गोल्ड प्लेटिनम सिल्वर की ज्वेलरी के इनके शोरूम हैं पूरे भारत में। और आगे हम इस पे फुल चर्चा करेंगे पूरी पूरी क्या कंपनी की GMP अभी चल रही है और इसके फाइनेंशियल वगैरह क्या है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। आईपीओ की पूरी डिटेल देखेंगे, इसके फाइनेंशियल एंड फंडामेंटल देखेंगे, कंपनी की डिटेल देखेंगे, कंपनी क्या काम करती है। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए भी हम अपना व्यू रखेंगे कि हमको लॉन्ग टर्म में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए और कितना गुना अभी तक ये सब्सक्राइब हुआ है वो भी देख लेंगे। और GMP देख के लास्ट में मैं अपना निर्णय बता दूंगा कि मैं मतलब इसमें अप्लाई करने वाला हूँ कि नहीं करने वाला हूँ, और बाकी आप अपना देख सकते हैं। तो लगभग तीस साल पुरानी कंपनी है, उन्नीस सौ चौरानवे में इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये कंपनी के जो शोरूम है पूरे भारत में, इनका ब्रांड नेम है Senco gold and diamonds. Pan India में इनके पूरे रिटेल जैसे दुकान होती है ज्वेलरी की, उसी टाइप की इनकी दुकानें खुली हुई हैं। ये इनके हैंडमेड ज्वेलर भी रहते हैं और मशीन से भी इनकी ज्वेलरी बनाई जाती है। सिल्वर, प्लेटिनम और गोल्ड के इनके आपको ज्वेलरीज मिल जाएंगे। कुछ स्टोन और अदर मेटल की भी इनकी ज्वेलरी आपको मिल जाएगी। इनके कैटलॉग अगर आप देखेंगे senco Gold के, तो एक लाख आठ आठ हज़ार डिज़ाइन इनके कैटलॉग में आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर एक लाख आठ हज़ार डिज़ाइन गोल्ड के सेक्टर में मिल जाएंगे और छियालीस हज़ार डायमंड के डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएंगे। इनके पास एक सौ सत्तर स्किल्ड स्किल्ड क्राफ्ट्समैन है, मतलब मैन्युफैक्चरर है, जो कि कोलकाता बेस्ड कंपनी है पहले तो ये, और कोलकाता वगैरह में इधर साइड ज़्यादा ज्वेलरी की डिमांड है, तो वहाँ पर से इनके एक सौ सत्तर स्किल्ड क्राफ्ट्समैन यानी वर्कर हैं जो कि पूरे भारत में काम करते हैं। और इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक इनके पास बीस डिज़ाइनर थे जो कि कंपनी के साथ में खड़े हुए हैं। अब ये लाइट वेट ज्वेलरी यानी कि मशीन मेड ज्वेलरी में भी काम कर रहे हैं, हैंड मेड ज्वेलरी के साथ साथ लाइट वेट ज्वेलरी में भी काम कर रहे हैं, चाहे वो गोल्ड की हो या डायमंड की हो।
गोल्ड या डायमंड की कोई भी ज्वेलरी हो, उसमें मैंने आपको बता दिया, क्योंकि लाइट वेट ज्वेलरी आज की जो यंग जनरेशन है वो काफ़ी पसंद करती है। अब इनके पूरे इंडिया भर में 136 शोरूम हैं, जिनमें अगर इन 36 शोरूमों का अगर स्क्वायर फीट में एरिया देखा जाए तो चार लाख दस हज़ार के आसपास का स्क्वायर फीट एरिया है। इस 136 शोरूम में लगभग 70 जो है कंपनी खुद ऑपरेट करती है और इकसठ के लगभग शोरूम की इन्होंने फ्रेंचाइजी दी हुई है। जैसे बहुत सारी कंपनियों की फ्रेंचाइजी मिलती हैं। तेरह स्टेट में अभी ये कंपनी काम कर रही है और धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते भारत के सभी राज्यों में ये कंपनी आ जाएगी। और अभी निन्यानवे सिटीज़, केवल बड़ी बड़ी सिटीज़ जैसे दिल्ली, मुंबई वगैरह में इनके शोरूम हैं। आगे आने वाले समय में ये और भी अपना विस्तार कर रहे हैं। और भारत में तो वैसे भी ज्वेलरी की डिमांड ज़्यादा रहती है, क्योंकि हर समय हम लोग ज्वेलरी खरीद खरीदते ही रहते हैं, बचत के तौर पे या फिर कोई शुभ अवसर के तौर पे। तो ज्वेलरी की इनकी काफ़ी अच्छी डिमांड है और भारत में अच्छी डिमांड है। अब इसका आगे देख लेते हैं। <clears throat> तो इस टाइप के इनके शोरूम आपको देखने को मिलेंगे। Senco gold diamond, Senco gold and diamond, Senco gold and diamond के नाम से शोरूम मिलेंगे। फ्रेंचाइजी भी देते हैं और ख़ुद भी अपना शोरूम खोलते हैं। अब आईपीओ की अगर डिटेल हम देखें तो आईपीओ चार तारीख से open हुआ है, लेकिन मेरे चैनल पर आपको पता है कि सबसे पहले वीडियो नहीं आती है, थोड़ी लेट में वीडियो आती है, क्योंकि हम लोग पहले GMP वगैरह देखते हैं कि क्या GMP चल रही है, क्या नहीं चल रही है, और पहले दिन कितना गुना सब्सक्राइब हुआ। फिर हम वीडियो देख के आराम से तीन दिन का समय रहता है, तो लास्ट दिन छः जुलाई को या आज भी आप इसमें पाँच बजे तक खरीद खरीदारी कर सकते हैं। और कल छः जुलाई है, कल शाम को पाँच बजे तक भी खरीदारी कर सकते हैं। तो अगर पैसा लगता है तो सारी चीज़ें देखनी चाहिए, क्या GMP चल रही है, कंपनी क्या काम कर रही है, उसके बाद ही अपना चौदह पंद्रह हज़ार रुपये हम इस कंपनी में लगाएंगे। तो इसीलिए वीडियो की कोई जल्दबाजी नहीं रहती है। इसकी फेस वैल्यू दस की रहेगी, यानी इसमें स्प्लिट भी आएगा भविष्य में। तीन सौ सत्रह रुपये का ही आप शेयर मान के चलो, क्योंकि डिमांड काफ़ी अच्छी है, तो अपर प्राइस पे ही शेयर आपको मिलने वाला है। सैंतालीस की एक लोट है इसकी शेयर की, और यहाँ पर टोटल जो इसका साइज़ है चार सौ पाँच करोड़ का ये आईपीओ रखा गया है। चार जुलाई से स्टार्ट हुआ है और छः जुलाई तक ये चलने वाला है। आज पाँच जुलाई हो गई है जब वीडियो बन रही है तो। अब इसके बाद इसमें फ्रेश इशू यानी दो सौ सत्तर करोड़ रुपए के नए शेयर लाए जाएंगे और एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए के प्रमोटर अपनी हिस्सेदारी बेचेंगे। लेकिन ये जो हिस्सेदारी प्रमोटर जो बेच रहे हैं या ऑफर फॉर सेल आ रहा है, इसमें से कोई भी कर्जा चुकाने के लिए यूज़ नहीं होगा पैसा, कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए यूज़ होगा। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा एक माइनस पॉइंट समझ सकते हैं, या फिर इसको कंपनी प्लस पॉइंट के तौर पे भी आप ले सकते हैं कि कर्जा बाद में चुकाएंगे और अभी बिजनेस को बढ़ाते हैं जो भी पैसा मिल रहा है। <clears throat> छः तारीख के बाद ग्यारह तारीख को आपको इसका अलॉटमेंट का पता चलेगा, यानी ग्यारह तारीख को आपको ये पता चलेगा पेन नंबर वगैरह डाल के कि आपको ये मिला है कि नहीं मिला है। नहीं तो बारह तारीख को अगर नहीं मिला रहेगा तो पैसा आपका वापस आ जाएगा और तेरह तारीख को ये शेयर जो हैं आपके डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे।
चौदह तारीख को इसकी लिस्टिंग हो जाएगी, यानी कि चार जुलाई से और चौदह जुलाई तक का इसमें समय लगने वाला दस दिन का। इन दस दिनों के बीच में ही GMP जो ऊपर नीचे होगी वो हो सकती है मार्केट के हिसाब से। वैसे GMP काफ़ी अच्छी चल रही है और हम जो GMP 20 परसेंट के ऊपर रहती है उन्हीं आईपीओ में अप्लाई करते हैं, क्योंकि अगर 10 दिन में मार्केट की स्थिति ख़राब हो गई तो लगभग हमें जितना पैसा हमने लगाया उतना तो मिल ही जाए। इसकी GMP काफ़ी अच्छी चल रही है, उस पर आगे बात करेंगे। यहाँ पर आप पाँच पाँच शाम पाँच बजे तक छः जुलाई तक अप्लाई कर सकते हैं। B S C N S C दोनों पे लिस्ट होगा और आगे इस पर चर्चा करते हैं। तो इसमें जो एंकर इन्वेस्टर शेयर ऑफर्ड है, यहाँ पर अभी क्यूआईबी के लिए तीस परसेंट का लगभग रिजर्व रखा गया है क्यूआईबी के लिए, बाईस परसेंट लगभग एनआईआईज के लिए रिजर्व रखा गया है और रिटेल कैटेगरी वालों के लिए लगभग पचास परसेंट यहाँ पर रखा गया है। इसके पहले के जो आईपीओ आए थे आइडिया फोर्ज वगैरह, साइंट, डीएलएम आईपीओ, उनमें केवल रिटेल कैटेगरी के लिए दस ही परसेंट रखा गया था कोटा, इसमें पचास परसेंट का कोटा रखा गया है। ये अच्छी बात है, तो आईपीओ मिलने के चांस इसमें बढ़ जाते हैं। और आईपीओ मिलने के चांस अगर आपको और बढ़ाने हैं तो मैं जो करता हूँ वो आप कर सकते हैं। जैसे मैं अपने फैमिली मेम्बर के अलग अलग अकाउंट अकाउंट खोल रखे हैं मैंने और लगभग सभी अकाउंटों से एक एक दो दो लॉट अप्लाई करता हूँ, तो आईपीओ मिलने के चांस बढ़ जाते हैं। यदि आपको अपस्टॉक और Zerodha में अकाउंट खोलने हैं, मैं पर्सनली वही यूज़ करता हूँ, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप उस लिंक से अपस्टॉक और Zerodha के अकाउंट खोल सकते हैं। रिटेल कैटेगरी के लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपये चौदह आठ सौ निन्यानवे की बिड लगानी पड़ेगी और रिटेल मैक्सिमम में आप एक लाख तिरानवे हज़ार का खरीद सकते हैं। स्मॉल एच एन आईज और बिग एच एन आईज में भी आप दस लाख रुपए तक का, दो लाख से दस लाख तक का माल खरीद सकते हैं। अब यहाँ पर जो अभी प्रमोटर की हिस्सेदारी लगभग सतहत्तर परसेंट की है, वो आईपीओ आने के बाद यहाँ पर sixty eight point four eight की यहाँ पर हो जाएगी। Mister Suvankar Sen, Jai Hanuman Shri Siddhi Vinayak trust and Om Gyan Gyanpetaay Bajrang Bali trust, यहाँ पर ये कंपनी के प्रमोटर हैं। कुछ ट्रस्टें हैं और एक इनके मालिक का भी नाम यहाँ पर लिखा गया है। अब कंपनी के फाइनेंशियल एंड फंडामेंटल देखें तो 31 मार्च 2021 की रिपोर्ट, 31 मार्च 2022, 31 मार्च 2023 की रिपोर्ट है, यानी ईयरली रिपोर्ट है। तो जो एसेट्स कंपनी के 1560 करोड़ के थे 2021 में, वो बढ़कर 2100 करोड़ के हो गए और 2900 करोड़ के 2023 में हो गए। मतलब एसेट्स में काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी हुई है। उसी प्रकार रेवेन्यू में भी काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी हुई है, प्रॉफिट भी इनका बढ़ा है, नेटवर्थ भी इनकी बढ़ी है और सरप्लस भी इनके, रिजर्व एंड सरप्लस भी इनके बढ़े हैं। लेकिन साथ में यहाँ पर एक बात यह है कि इनका कर्जा भी बढ़ा है और अभी 1177 करोड़ रुपए का इसके ऊपर कर्जा है और कर्जा जो आईपीओ लेके आ रहे हैं उसमें अभी इन्होंने कर्जा चुकाने की कोई बात कंपनी ने कही भी नहीं है, तो ये कर्जा एट इजी बना रहेगा।
तो ये थोड़ा सा निगेटिव पॉइंट है, बाकी इसमें और अभी तक कोई भी निगेटिव पॉइंट लग नहीं रहा है। हाँ, कंपटीशन इसका बहुत है मार्केट में, क्योंकि लोकल दुकानें भी होती हैं और लोकल दुकानों पे हमारा भरोसा भी रहता है कि हमको उसी दुकान से जाकर लेना है क्योंकि वो हमारे जान पहचान के हैं। तो ये भी एक कंपटीशन है। बाकी काम बहुत अच्छा है, हमेशा डिमांडेबल काम है पूरे इंडिया में। इसकी अगर पी वैल्यू देखें तो यहाँ पर पंद्रह पॉइंट तिरपन की इसकी पी वैल्यू है। मार्केट कैप चौबीस सौ बासठ करोड़ का है। आर ओ ई लगभग उन्नीस परसेंट की आर ओ ई है और आर ओ सी यहाँ पर चौदह पॉइंट दो की है। डेप्ट ऑन इक्विटी one point two five है और अर्निंग पर शेयर रेशियो यहाँ पर बाईस पॉइंट तिरानवे का है। और एफ आई मतलब दो हज़ार तेईस में इस कंपनी का जो रेवेन्यू था वो इकतालीस सौ अट्ठाईस यानी इकतालीस सौ तीस करोड़ के लगभग का रेवेन्यू था। तो ये भी अच्छी बात है। अब यहाँ पर ये जो आईपीओ है कितने गुना सब्सक्राइब हुआ है, मतलब अभी जब वीडियो बन रही है साढ़े बारह बजे पाँच जुलाई को, तो 1.4 टाइम्स ये आईपीओ सब्सक्राइब हो गया है। मतलब डिमांड अच्छी है मार्केट में इस आईपीओ की। जैसे आइडिया फोर जो साइंट आईपीओ साइंट डीएलएम की डिमांड अच्छी थी, उसी प्रकार फिर पीकेएच की तो उतनी डिमांड आई नहीं। उसके बाद ये सेनको की काफ़ी अच्छी डिमांड है। क्यू आई बीज तो लगभग लास्ट दिन ही खरीदारी करते हैं, आपको पता ही है। जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो हर बार यही बात बोलता हूँ कि क्यू आई बीज तो लास्ट दिन ही लगभग खरीदारी करते हैं। एन आई आईज ने वन पॉइंट फोर फोर गुना खरीदारी की है, जिसमें big N H I big N I I's ने जीरो पॉइंट सेवन फाइव और स्मॉल एच एन आईज ने एन आईज ने टू पॉइंट एट थ्री गुना खरीदारी की है। रिटेल कैटेगरी ने टू पॉइंट टू नाइन गुना खरीदारी की है और टोटल यहाँ पर वन पॉइंट फोर टाइम गुना ये सब्सक्राइब हुआ है। अब इस आईपीओ में लॉन्ग टर्म व्यू और शॉर्ट टर्म व्यू क्या है और अप्लाई का क्या है, तो सबसे पहले इसकी GMP देख लेते हैं। GMP यहाँ पर इसकी चल रही है। GMP जब दोस्तों ये आईपीओ अब आया नहीं था मार्केट में तो पचास रुपये पर शेयर की थी। उसके बाद जब ये आईपीओ आ गया मार्केट में तो नब्बे रुपये पर शेयर की GMP हो गई और आज ये बढ़कर GMP एक सौ पच्चीस रुपये की हो गई है और सैंतालीस का इसका लोट है। तो एक सौ पच्चीस इंटू सैंतालीस हम करते हैं तो लगभग यहाँ पर छः हज़ार रुपये या उससे सौ दो सौ रुपये कम का प्रॉफिट यहाँ पे बता रहा है। मतलब चालीस परसेंट के लगभग इसकी GMP चल रही है। तो इसमें अप्लाई तो करना ही है। अब शॉर्ट टर्म के लिए जाना है कि लॉन्ग टर्म में, तो इसके कॉम्पिटिटर अगर देखें तो कल्याण ज्वेलर्स, टाइटन, तनिष्क जैसे कंपटीशन भी है मार्केट में और लोकल जगहों से भी सामान सभी खरीद ही रहे हैं। तो अभी मैं इसमें लिस्टिंग गेन के लिए जाऊंगा, एक दो तीन लोटों से अप्लाई करूंगा और लिस्टिंग गेन लेकर अभी इसमें निकलूंगा। बाद में फिर लॉन्ग टर्म के लिए विचार करेंगे। अभी मैं लॉन्ग टर्म के लिए नहीं जा रहा, लेकिन इस आईपीओ में मैं अप्लाई ज़रूर करूंगा और लिस्टिंग गेन लेकर निकल जाऊंगा। धन्यवाद।